अधिक विगासपुरी आज हम हाइड्राफेशिल करने वाले हैं हाइड्राफेशिल बेसीकली स्किन की हाइड्रेशन और ग्लो के लिए होता है प्लस आपके ब्लाक हैट्स और वाइट्स भी रिमूव हो जाता है इससे इसमें काफी सारे स्टेप्स होते हैं जैसे कि आप यह सक्षन करते हैं जिससे की ब्लाक हैट्स और वाइट हैट्स को रिमूव किया जाता है उसके बाद में हमारे हाँ पर अल्ट्रा साउंड और आरफ होता है जो कि स्किन की टाइटनिंग के लिए यूज होता है फिर हम कूलिंग एफेक्ट देते हैं जैसे कि आपको पता है कि ह यूज करते हैं तो इसके बाद में हम कूलिंग एफेक्ट देते हैं सब कुछ कूल डाउन करने के लिए फिर हम लास्ट में एक एलेडी फेस मास्क लगाते हैं तो अब हम स्टार्ट करते हैं यहां पर एबी सी होता है विच मींज क्लिंजर एक्सफोलियेटर और विटमिन C का सेरुम तो सबसे पहले हम क्लिंजर यूज करेंगे इसको में सॉफ्टी पूरे फेस पे लगा दूंगी क्लिंजर को अभी आप देख सकते हैं कि स्किन ड्राय हो रही है जैसे हम ट्रीटमेंट करेंगे स्कित में ग्लो आ जाएगा कि इस तरीके से हम ब्लाक हेट्स और वाइट्स को रिमूफ कर देते हैं इस सक्षन से इसके अंदर चले जाते हैं आप देख रहे हैं स्किन कितनी क्लीन लग रही है इस साइट करेंगे यह करने के बाद में हम एक्सफोलियेटर यूज़ करते हैं उसके बाद हम जैल लगाएंगे इसे फेशिल जैल बोलते हैं फेशिल जैल लगाके हम स्क्रबिंग परके डॉर्ट निकालेंगे इसकिन में से देख सकते हैं यह और कितना क्लीन हो रही है स्किन इस ट्रीटमेंट को मेल्स और फीमेल्स दोनों ले सकते हैं तो कोई भी एज बार नहीं है इस ट्रीटमेंट का प्लस कोई भी इस ट्रीटमेंट को ले सकता है उसका कोई भी साइड एफेक्ट नहीं है सब कुछ बिल्कुल नाचरल और वाटर बेस है बहुत एजी वे है यह स्किन को क्लीन करने का इस ट्वीट्मेंट में टोटल 45 मिनट्स लगते हैं जिसके बाद में आपकी स्किन बहुत क्लीन हो जाती है और हाइड्रेटेड यह अल्ट्रा साउंड है इसकिन टाइटनिंग के लिए यूज होता है इसको इस तरीके से हम रोटेट करते हैं आपको मसाज स्वील हो रही है इस मशीन के अंदर हम हैंड्स का यूज नहीं करते हैं सब कुछ मशीन से करते हैं तो बेसिकली यह मशीन की मसाज है जिससे की सकता हिए नहीं होती है जिससे आपके क्विश कुण बहुत है श्किन अधरें लूजws और श्क्क्र को जाती है तो यहसको बना आगया दनंट के लिए इस सब्साइब का दूसरीके से आपकी मसाज पिल्कुल भी नहीं होती है कर ग्र्वेह पितल यह है रीडियो फ्रिक्वेंसी इससे पहले भी हम पेशिल का दुछ नहीं जेल लगाएंगे स्किन टाइटनिंग के लिए होता है इसमें से हीट और रेडियो वेज निकलती है तो इस फ्रिक्वेंसी से स्किन को टाइट करता है आपको हीट फील हो रहा है अब कर दो आप देख सकते हैं स्किन में कितना ग्लू आ रहा है इसकी बाद में हम कूलिंग देते हैं स्किन को कूलिंग दे रहे हैं स्किन को अब जो यहां पर हलकी हलकी सी रेडनेस आ रही है वह सब कूल डाउन हो जाएगा क्योंकि फेस बिल्कुल अभी आपका क्लीन हुआ है अब यह सब कूल डाउन हो जाएगा कूल डाउन करने के बाद में हम विटमिन सी का सीरम लगाकर उसको स्किन में इंफ्यूज करते हैं प्रेशर से इससे विटमिन सी स्किन में चला जाएगा इसके बाद हमारा लास्ट स्टेप है लेडी फेस मास्क इसको हम लगाकर के बाद में रग देते हैं इसले कि स्किन में जितना भी हमने प्रोसीजर किया है वह सब अच्छे से उब crit जाईगा जो इस शवी खटना मैडिस क्लिनेग